Hello welcome back to my YouTube channel. तो आज हम फिर से बनाने वाले हैं Redmi Note 10 Pro Max। दरअसल ये फ़ोन में प्रॉब्लम ऐसा है, कस्टमर का कहना था कि हमने इसे अपडेट किया जब से हमारा Front camera बंद हो चुका है। तो अभी हम फटाफट इसे फ़ोन को ओपन कर लेते हैं और आपको दिखा देते हैं कि प्रॉब्लम कैसे क्या आया है। तो अगर आपको कोई फ़ोन रिपेयर के लिए भेजना है तो नीचे दिए हुए नंबर पे आप कांटेक्ट ज़रूर कीजिए। तो ये देख लीजिए, इसका बैक कैमरा ऑन हो रहा है, लेकिन फ्रंट कैमरे पे हम जैसे जा रहे हैं ये ऑन नहीं हो पा रहा है, बैक आके वापस। तो अभी हम फटाफट इसे पूरा मदरबोर्ड बाहर निकाल लेते हैं और आपको ले चलते हैं हम माइक्रोस्कोप की स्क्रीन पे। तो देख लीजिए, अभी हम आ चुके हैं माइक्रोस्कोप पे। तो ये हमने इसकी शील्ड वगैरह सब काट ली है और साइड में हमने टेप भी लगा दिया है प्रोसेसर और हमारी पावर आईसी पे ज़्यादा हिट ना पड़े उसके लिए। तो अभी हमने अब हमारा प्रोसेसर भी उतार चुका है। तो अभी सबसे पहले बारी आ जाती है हमारा जगह क्लीन करने की, मदरबोर्ड की। तो ये मदरबोर्ड की जगह जो है क्लीन हो चुकी है। अब बारी आ जाती है हमारा प्रोसेसर क्लीन करने की। तो अभी हम ये प्रोसेसर पूरा नीट एंड क्लीन कर देंगे, जैसा आप देख पा रहे होंगे। तो ये प्रोसेसर पूरा क्लीन हो चुका है। तो अब हम इसे फटाफट इसकी सीपीयू की आईसी रिवॉल्व कर लेंगे। तो देख लीजिए, पीपीडी हमने इंसर्ट कर दी है और आईसी अभी हम रिवॉल्व कर देंगे। ये आईसी हमारी रिवॉल्व हो चुकी है। तो अभी हम थोड़ा पेस्ट लगा के इसे हिट मारेंगे, जो बॉल प्रॉपर नहीं होंगे वो अपनी जगह पे आ जाएंगे। तो अभी हम मदरबोर्ड पे भी थोड़ा पेस्ट लगा देंगे और उसके बाद आईसी का नॉइस हमारा लेफ्ट हैंड पे नीचे साइड है, तो आईसी का नॉइस जहाँ है गाइस हमें वहीं रखना है। तो अभी हम हिट मार देंगे। तो देख लीजिए हमारा प्रोसेसर में से पेस्ट निकलना बाहर चालू हो गया है। इसका मतलब ये है हमारा प्रोसेसर बैठ चुका है। तो हम फटाफट आ जाते हैं, हमारे फ़ोन को टेस्ट करते हैं। तो अगर आपको कोई फ़ोन रिपेयर के लिए भेजना है तो ये जो नीचे दिया हुआ नंबर है आप इस पर कॉल भी कर सकते हैं या तो व्हाट्सअप चैट कर सकते हैं। तो अगर आपको कोई फ़ोन रिपेयर के लिए भेजना है तो कांटेक्ट ज़रूर कीजिए। अगर आपको कोई और दूसरा मोबाइल रिपेयर कराना है तो वो भी हमारे यहाँ रिपेयर हो जाते हैं। तो देख लीजिए गाइस, हमारा फ़ोन ऑन हो चुका है। तो अभी हम फटाफट लॉक ओपन करते हैं। तो जब पहले जैसा हो रहा था फ्रंट कैमरे पे हम जा रहे तो Front camera ऑन नहीं हो पा रहा था। तो देख लीजिए अब हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। तो चलिए अब मिलेंगे हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye bye.